गंदी से गंदी टाइल्स को भी आप कर लोगे चुटकियों में साफ। ऐसी ट्रिक आज आपके साथ शेयर करूँगी गाइस, तो पूरा वीडियो देखिएगा। और साथ ही साथ आपके साथ मैं कुछ kitchen tips भी शेयर करूँगी। बहुत सारे kitchen tips आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो गाइस पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप कर करके मत देखिएगा। स्किप करके देखोगे तो फिर आप कोई सा भी टिप मिस कर सकते हो और क्या पता आपके लिए बहुत ज़्यादा काम का भी हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं tip number one. Tip number one है वह है दूध से लेके। जैसे हम दूध गर्म करते हैं और कई बार क्या होता है कि हमारा फ्रिज ख़राब हो जाता है या कई बार लाइट भी चले जाती है तो दूध ख़राब होने का होता है डर। तो दूध को सेव कैसे रखें ताकि हमारा दूध ख़राब ना हो, क्योंकि इस टाइम थोड़ी गर्मी भी पड़ रही है, हल्की हल्की गर्मी से भी दूध ख़राब हो जाता है। कहीं बाहर जाना हो जब भी आप ये ट्रिक आजमा सकते हो। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, उसके लिए आपको लेना है मीठा सोडा। जो खाने वाला मीठा सोडा होता है वो डाल दीजिएगा। इसमें डाल दोगे तो आपका दूध बिल्कुल भी नहीं फटने वाला। तो इसको डाल के और आप रख दीजिए, फ्रिज में ना रख रहे हो बाहर रख रहे हो तो ये ट्रिक आप आजमा सकते हो, आपका दूध है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। ये ट्रिक आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब है नेक्स्ट टिप है वह है पपीता से लेके। जैसे हम मार्केट से पपीता तो ख़रीद लाते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है आधी पपीता पकी हुई होती है और आधी कच्ची जैसी होती है, तो उसको हम फ्रिज में रख देते हैं तो ऐसे भी नहीं पकने वाले, फ्रिज में तो पकेगी नहीं, और बाहर रखते हैं तो ख़राब होने का भी इसका डर होता है। बाहर ऐसे हम रख देंगे तो ऐसे ख़राब हो जाती है। तो इसको किस तरह से रखिए कि हमारी पपीता और ज़्यादा मिठास वाली भी हो जाए, पक भी जाए और हमारी पपीता ख़राब भी ना हो। तो उसके लिए मैं बहुत ही अच्छी सी ट्रिक आज आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वैसे आपको कुछ नहीं करना है, आपको इस तरह से लेना है न्यूज़पेपर और न्यूज़पेपर लेके और फिर बाद में इसके क्या करना है, इस पर रोल करना है। न्यूज़पेपर क्या काम करेगा, नमी को भी सोखता है और पपीता को एक तरह से पकाने का काम करता है। जो ये न्यूज़पेपर के ऊपर स्याही लगी हुई होती है वो पपीता को पकाने का काम करती है। और मार्केट में आप जब लेके आते हो पपाया तो उसमें दवाई छिड़काते हैं और दवाई से आप सभी को पता है कि बहुत ज़्यादा हानिकारक होती है। लेकिन ये भी मैं मार्केट से लेके आई हूँ, लेकिन ये अच्छे से पकी नहीं थी, तो इसीलिए मैंने क्या किया है, इसके चारों ओर इस पेपर को, न्यूज़पेपर को रोल कर दिया है और इसको मैं रख दूँगी। इस तरह से रखने से दो काम होंगे, साथ ही साथ ही मिठास भी होएगी, पपीता की मिठास भी बढ़ेगी और ये ख़राब होने का भी डर नहीं रहेगा और ये पक जाएगी, पूरी पपीता पक जाएगी, पीली हो जाएगी। जब खाएंगे तो और भी टेस्टी और भी अच्छी ये लगेगी। तो इस तरीके से मैं दोनों पपाया को है ना जो इसी तरीके से न्यूज़पेपर में इस तरह से रोल करके और रख दे रही हूँ। इस तरह से रोल करेंगे और फिर बाद में एक दिन में दूसरे दिन ही देखिएगा बिल्कुल पीली हो जाएगी। और ऐसे हम फ्रिज में रखते हैं तो ये पकती नहीं है, हरी की हरी रहेगी तो टेस्ट भी नहीं लगेगी। तो टेस्ट बढ़ाना है तो इस तरीके से आप कर सकते हो। उम्मीद करती हूँ आपको टिप पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है वो मिर्चियों से लेके है। मिर्चियाँ हम कई बार क्या होता है ढेर सारे ले आते हैं तो कई कटी फटी भी आती है, ख़राब भी आ जाती है। तो इस तरह से कटी फटी और ख़राब वाले को तो आपको इस तरह से छटनी करके छाड़ देना है। और लास्ट में जो इसके रूट्स होते हैं, पीछे जो पूँछ सी लगी होती है वो क्या होता है कि डंठल होता है, वो वहाँ से ही सड़न पैदा होती है। तो वहाँ से सड़न पैदा होती है तो वहाँ से सबसे पहले मिर्ची ख़राब होने लगती है। तो सबसे पहले तो इसके पीछे का डंठल हटा देना है, डंडी हटा देनी है और फिर बाद में पूरी मिर्चियों को आपको इस तरह से साफ़ कर लेना है। पूरी मिर्चियाँ मैंने इस तरह से साफ़ कर ली है और ये जो डंडियाँ हैं और ये ख़राब मिर्ची है, इसको फेंकना नहीं है, इसको पानी में थोड़ी देर आप इसको रखिए और फिर पेड़ पौधों में डाल सकते हो। बहुत ज़्यादा काम आएगा पेड़ पौधों के लिए, पेड़ पौधों की ग्रोथ बढ़ेगी। अब इसको मिर्चों को क्या करना है, न्यूज़पेपर में इस तरह से डाल देना है और फिर मैं एक सार कर दे रही हूँ उनको रखने में ताकि हमें आसानी रहे और लेने में भी आसानी रहे। इस तरह से मैं इसको इकट्ठा करके रखूँगी तो ये क्या होगी कि हम मिर्चियों को आसानी से ले लेंगे और इसको रोल भी अच्छे से कर लेंगे। तो इस तरीके से मैं मिर्चियों को एक एक को मैंने इस तरह से पूरी तो पहले साफ़ की और एक एक को मैंने इस तरह से इकट्ठा एक साइड करके और अब मैं इस तरह से रोल कर लूँगी। तो न्यूज़पेपर में रखने से होता क्या है, दो मिर्चा मैंने मैंने बाहर रख ली क्योंकि अभी मैं सब्जी में काम लूँगी। और फिर बाद में न्यूज़पेपर में रोल कर, करके रखने से होता क्या है कि नमी नहीं पकड़ती हमारी मिर्चियाँ हैं और एक पॉलीथीन में पैक करके रख देनी है। एजिट इसी तरह की हरी भरी बनी रहेगी, ना लाल होगी ना पीली होगी, अच्छे से हमारी मिर्चियाँ हैं महीने भर तक आराम से चलेगी। तो उम्मीद करती हूँ आपको टिप भी पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है वह है एप्पल से लेके। जैसे एप्पल हम मार्केट से ख़रीद के लेके आते हैं तो कई एप्पल ऐसे आते हैं कि जो दाग धब्बे लगे होते हैं वो हम ख़रीदते नहीं हैं, लेकिन जो दाग धब्बे लगे होते हैं वो इतने ख़राब नहीं होते। जो आप रेड रेड और बहुत ही अच्छे से चमके हुए एप्पल लेते हो ना, वो ज़्यादा ख़तरनाक हो सकते हैं। तो आप सोच रहे होंगे ये ये कैसे हो सकता है, तो गाइस ये इसलिए क्योंकि जो स्किन होती है उसकी बहुत ज़्यादा ही शाइनिंग करती रहती है और बिल्कुल साफ़ दिखती है। तो उस पर क्या होता है कि एक उसके ऊपर रेप लगा होता है प्लास्टिक का, वो हमें दिखता नहीं है तो उसके सहित ही हम खा लेते हैं। तो आप सभी को पता है कि बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। आजकल कैंसर एक बिल्कुल सर्दी जुकाम जैसा हो गया, हर किसी की होने लगा, नॉर्मल बीमारी जैसा हो गया है और कैंसर ऐसी बीमारी है जो हमारी जान ले लेती है। तो इसलिए आप जो आप जब एप्पल लेके आए तो उसको इस तरह से चेक कर लीजिए और ज़्यादा चमकती हुई, ज़्यादा शाइनिंग वाली एप्पल कभी भी ना ले और चेक ज़रूर करें। यदि हम इस तरह से नाइफ से इस तरह से रगड़ के उसको चेक करेंगे ना तो उसके ऊपर अलग ही लेयर सी निकल के आएगी। तो वो क्या होता है कि हमारे शरीर के बिल्कुल भी फ़ायदेमंद नहीं होती है, बहुत ज़्यादा हानिकारक होती है। तो इसमें तो ऐसा कुछ नहीं है इस एप्पल में, तो मैंने चेक करके देखा है। तो उम्मीद करती हूँ ये टिप भी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है वह है साड़ी से लेके, जो नेट की साड़ी हो गई या सूट हो गए, तो कई बार क्या होता है कि इसको धुलते हैं तो धुलते हैं तो कई बार दाग धब्बे पड़ जाते हैं, कुछ गिर जाती है, चाय गिर जाए या हम पार्टी वार्टी में जाते हैं सब्जी वब्जी गिर जाए तो दाग धब्बे ऐसे इजीली निकलते नहीं है। कई बार हमें ब्रश भी लगानी पड़ जाती है। तो ब्रश लगाते हैं तो ऐसी नेट की साड़ी पर हम ब्रश भी लगा भी नहीं सकते, बहुत ही मुश्किल होता है। लगा दे तो इसके रेसेज खिंच जाते हैं। तो इसके लिए सिंपली आप सीधा इस तरह से ब्रश इस पर नहीं मार सकते, ऐसे सीधा मारोगे तो पूरी साड़ी का वर्क ख़राब हो जाएगा, पूरी साड़ी ख़राब हो जाएगी। तो इसके लिए आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, एक मोजा लेना है और मोजे को क्या करना है, इस तरह से एक मोजे में डाल देना है, यानी सॉक्स में इस तरह से ब्रश को डाल देना है।
और फिर बाद में आपको इसको यूज़ लेना है, ब्रश को सीधा इसको नहीं चलाना है। तो पहले तो मैं इसमें सॉक्स में डाल रही हूँ इस, इसको और फिर बाद में आपको चला के दिखाऊँगी। तो इस तरह से हम धोएँगे ना, फिर बाद में नेट वाली साड़ी हो या सूट हो, किसी को भी हम इस तरह से धोएँगे तो सीधा उस पर क्या होगा कि जो ब्रश का वो जो दाग दाग धागे खींचने का डर होता है वो नहीं खींचेंगे और बड़े आसानी से आप साफ़ कर लोगे। नेट की साड़ी पे भी अच्छे से ब्रश मार पाओगे और अच्छे से साफ़ भी हो जाएगी और इसके धागे भी नहीं खींचेंगे। साड़ी हो या सूट हो, जिसको भी आप नेट वाली या वर्क वाली कोई सी भी साड़ी हो, भारी सी भारी, वो धो सकते हो। तो इस तरीके से। तो ये इस तरह से कोई ख़राब सॉक्स आपके पास पड़ा हो तो आप इस तरीके से यूज़ ले सकते हो। सॉक्स को फटे पुराने को फेंके ना, बहुत ही ज़्यादा काम के आते हैं। तो इस तरीके से आप नेट की साड़ी हो, सूट हो तो इस तरह से आप साफ़ कर सकते हो। तो सीधे आप इस तरह से ना धोएँ कि आप सीधे ही ब्रश मारने लग जाए तो उससे साड़ी ख़राब हो जाती है। छोटी सी टिप है लेकिन बहुत ज़्यादा काम की है। अब है नेक्स्ट टिप है, वो है सफ़ेद कपड़ों से लेके, सफ़ेद कपड़े जैसे बच्चों की यूनिफॉर्म हो गई, उस पर पेन के निशान हो जाते हैं, कई बार पेन के निशान हो जाते हैं, स्याही भी गिर जाती है और तो इस तरह से पेन के निशान हो जाता है। तो ये क्या होता है कि सिंपली जैसे हम धोते हैं साबुन से तो सिंपली छूटता नहीं है, छूटता नहीं है तो दिखने में भी अच्छा नहीं लगता। तो ये मैंने तो जानबूझ के किया है, इस पर निशान, पेन का निशान किया है, तो इसको हटाएँ कैसे, बहुत ही अच्छी सी ट्रिक मैं बताने वाली हूँ गाइस, आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। तो मैं बेड पे इसको छुड़ाने वाली हूँ, इसलिए मैंने नीचे एक कपड़ा और लगा लिया ताकि बेड पे ना लगे नीचे कलर। तो आपको कुछ नहीं करना, आपके पास कोई सा भी परफ्यूम हो, परफ्यूम यूज़ ले सकते हो। परफ्यूम से क्या होता है कि बहुत ही आसानी से ये जो भी पेन के निशान होते हैं ना, बड़े आसानी से निकल जाते हैं। तो देख सकते हो गाइस, जो परफ्यूम मैंने स्प्रे किया, स्प्रे करते ही वो जो पेन का निशान है वो इस तरह से स्याही उसकी फैलने लगी है, स्प्रेड होने लगी है। तो इस तरीके से ही ये क्या होगा कि आसानी से निकल जाएगा दाग। तो अब मैं इसको हटा के दिखाऊंगी आपको, बड़े आसानी से रिमूव हो जाएगा, बहुत ही आसानी से, चाहे स्याही का दाग हो या पेन का दाग हो, कोई कौन सा भी हो, बड़े आसानी से निकल जाएगा। तो इस तरीके से थोड़ा सा और मैं इस पर स्प्रे करूँगी तो बड़े आसानी से रिमूव हो जाने वाला है। तो और स्प्रे इस पर कर दूँगी मैं। तो इस तरीके से आप है ना, आपके पास कोई सा भी स्प्रे हो, कोई सा भी यूज करते हो आप, वो यूज ले सकते हो। इस तरीके से जो पेन का निशान है, दाग है, उसको बड़े आसानी से निकाल सकते हो। तो दे, देख सकते हो गाइस, ये बड़े आसानी से निकल रहा है और हल्का फुल्का जो नज़र आ रहा है उसको आपको किस तरह से निकालना है, थोड़ा सा आप कोई भी साबुन ले लीजिए, मेरे पास ये फेस वॉश ही था उसी टाइम, वो ही थोड़ा सा हल्का सा मैंने लगा लिया। तो आप साबुन लीजिए, से कुछ भी लीजिए, आप बड़े आसानी से ये दाग निकल जाएगा। तो इस तरीके से आपके जैसे बच्चों की यूनिफॉर्म हो या कोई सी भी ड्रेस हो या हस्बैंड की ऑफिस की ड्रेस हो वाइट वाली, तो इस तरह से दाग लग जाए तो आप इस तरीके से निकाल सकते हो, बड़े आसानी से रिमूव हो जाते हैं ये वाले दाग। जो पेन के दाग होते हैं बड़े आसानी से इस तरीके से रिमूव हो जाते हैं। वो ऐसे दिखते हैं तो दिखने में यूनिफॉर्म पे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं, चाहे ऑफिस की ड्रेस हो या यूनिफॉर्म हो। तो इस तरीके से आप साफ़ कर सकते हो।
तो देख सकते हो गाइस ये लगभग लगभग जो साफ़ हो चुकी है, लगभग लगभग बिल्कुल ही साफ़ हो गई, लगभग क्या बिल्कुल ही साफ़ हमने कर दिया, बिल्कुल भी इसमें निशान नहीं है। तो गाइस इस तरीके से आप अपने शर्ट में, इस वाइट शर्ट में कोई सी भी वाइट शर्ट हो उसमें से इस तरह से निशान निकाल सकते हो। कपड़े में कोई सा भी ऐसा दाग लग गया है, पेन का, स्याही का, तो इस तरीके से आप बिल्कुल रिमूव कर सकते हो, बड़े आराम से साफ़ हो जाते हो। देख सकते हो गाइस बिल्कुल साफ़ हो गई है हमारी शर्ट, बिल्कुल भी इसमें बिल्कुल भी दाग नहीं रहा है। पेन का जो निशान मैंने लगाया तो बिल्कुल भी नहीं रहा है, बिल्कुल रिमूव हो चुका है। तो इस तरीके से आप रिमूव कर सकते हो, बिल्कुल साफ़ कर सकते हो शर्ट को। तो आपको ये ट्रिक थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये ट्रिक कैसी लगी। बहुत ही कमाल की ट्रिक लगी है मुझे तो, और आपको लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब है नेक्स्ट टिप है वह है टाइल से लेके, जैसे टाइल इस तरह से हमारी बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती है, तो ये रेलवे की है, तो रेलवे में हम रहते हैं क्वार्टर में, तो बहुत ही पुरानी है, तो इसमें हम यहाँ पे अभी शिफ्ट हुए हैं तो बहुत ही गंदी हो रही थी, तो मैंने सोचा इसको साफ़ करेंगे, तो मैं आपके साथ भी शेयर कर दूँ। तो उसके लिए कुछ नहीं करना, आपको लेना है डिटर्जेंट पाउडर, जो कपड़े धोने वाला डिटर्जेंट पाउडर कोई सा भी हो वो ले लीजिएगा। मैंने करीब डेढ़ चम्मच के लगभग भी लिया है। अब इसमें क्या डालना है नेक्स्ट चीज़ वो है इनो। इनो की जगह आप मीठा सोडा भी ले सकते हो, लेकिन मैं अभी इसमें इनो डाल रही हूँ। इनो मेरे पास रखा हुआ था तो मैं इनो डाल रही हूँ। इनो भी बहुत ही अच्छा सा काम करता है, दाग धब्बे जिद्दी से जिद्दी दाग धब्बे उसको छुड़ाने का बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। तो मैंने इसमें इनो डाला है। इनो की जगह आप मीठा सोडा भी डाल सकते हो, जो खाने वाला मीठा सोडा होता है वो भी इसमें आप यू ले सकते हो। अब नेक्स्ट चीज़ मैं डाल रही हूँ इसमें नमक। नमक से भी बहुत ही अच्छे से गंदगी साफ़ होती है, रिमूव होती है। तो नमक मैंने करीबन आधा चम्मच के लगभग इसमें डाली है। और आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी इसको बना सकते हो, यदि आपको पूरी प्रस साफ़ करनी हो तो ज़्यादा क्वांटिटी में भी इसको बना सकते हो। और अब इसमें हम नेक्स्ट चीज़ लास्ट में जो डालने वाले हैं वो ही ज़्यादा वर्क करेगी, उसके बिना काम ये नहीं करेगा। जो सॉल्यूशन हम बना रहे हैं वो इसके बिना काम नहीं करने वाला। तो गाइस इसमें लास्ट में जो इंग्रेडिएंट मैं डालने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा कमाल का है, वो डालोगे जब ही आपका ये वर्क करेगा। तो ये है एप्पल साइड विनेगर, यानी जो एप्पल साइड विनेगर की जगह आप सफ़ेद सिरका भी डाल सकते हो। मेरे पास एप्पल साइड विनेगर था तो वो ही डाल दिया मैंने। सफ़ेद सिरका डालो तो और भी अच्छा रहेगा, सफ़ेद सिरका डाल सकते हो, या दोनों में से एक भी ना हो तो आप जैसे कोल्ड ड्रिंक तो पीते ही हो, कोको कोला, थम्स अप कोई सा भी पीते हो आप यू ले सकते हो, तो उससे भी बहुत ही अच्छे से ये वर्क करेगा। ये सोल्यूशन बहुत ही अच्छा बन के रेडी हो जाएगा। और जो आपको झाग झाग नज़र आ रहे हैं वो रिएक्शन है, पूरी जो चीज़ें डाली हो इस तरह से रिएक्शन कर गई है तो ये झाग जैसा बन गया है। और इसी टाइम आपको इसको यूज लेना है, ऐसे नहीं कि इसको रखे रखना, रखे रखोगे तो वो इतना वर्क नहीं करेगा, क्योंकि इस टाइम ये रिएक्शन करा उसी टाइम आप रस पे लगाओगे या कहीं भी टाइल्स को साफ़ करोगे तो बहुत ही अच्छे से जिद्दी से जिद्दी दाग को भी बिल्कुल रिमूव आसानी से कर देने वाला है। अब क्या करना है, यहाँ टाइल पे आपको लगाना है, ये जो सोल्यूशन बनाया है वो ये टाइल पे लगाना है। यहाँ पे जो बहुत ही ज़्यादा गंदी टाइल्स हो रखी है इस पर आपको लगा देना है इस तरह। तो इस तरह से मैं लगा दूँगी, इस पर ना पानी लगाया कुछ लगाया, सीधा मैंने इसको लगा दिया है। और इसको आप चाहो तो तुरंत भी साफ़ कर सकते हो, लेकिन तुरंत साफ़ करोगे तो थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। और इसको थोड़ा सा लगा के और आप छोड़ दोगे, करीबन दस पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ दोगे, उसके बाद में साफ़ करने लगोगे तो बड़े आसानी से साफ़ हो जाएगा। चाहे कितने ही जिद्दी से जिद्दी दाग आपकी टाइल्स पे लगे हो या प्रेस पे लगे हो तो बड़े आसानी से साफ़ हो जाएंगे। तो मैं तो इसी तरीके से इसी सोल्यूशन से साफ़ करती हूँ। जो भी जिद्दी से जिद्दी दाग होता है उसको इस तरीके से साफ़ कर लेती हूँ, बड़े आसानी से निकल जाता है। तो गाइस आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने में कंजूसी मत करिएगा। और आपको दिवाली आने वाली है, दिवाली में इस तरीके से हम सब साफ़ सफाई सभी करते ही हैं, जिद्दी से जिद्दी दाग होता है उसको ऐसे निकालने की कोशिश करते हैं। तो एक से बढ़ के एक टिप आपके साथ शेयर किएगा। तो पूरा वीडियो देखने के बाद कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरे वीडियो कैसी लगी। थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने में कंजूसी भी मत करिएगा। तो ये गाइस मैंने लगा दिया है और अब मैं पंद्रह से बीस मिनट के बाद मैं दोबारा से इसको साफ़ कर रही हूँ। तो साफ़ कर रही हूँ तो गाइस ये बहुत ही पुरानी टाइल्स है, बहुत ही पुरानी जो हम रहते हैं घर है वो बहुत ही पुराना है। और जो इसमें और धब्बे नज़र आ रहे हैं वो वो जैसे प्लास्टिक पेंट होता है ना वो लगे हुए हैं, तो वो छूट नहीं रहे और प्रेस बहुत ज़्यादा पुरानी हुई है, टूटी हुई सी। और कई जगह ये टाइल्स है जो निशान हो रखे हैं, काले काले निशान, वो जो इसके टाइल्स के ही हैं, टूट रखी है बिल्कुल। और थोड़ी थोड़ी और तो बिल्कुल ऐसे साफ़ हो चुकी है ये। यदि आप बिल्कुल फ्रेश वाली टाइल्स को साफ़ करोगे और गंदी है ना तो चमकने लगेगी। ये बहुत ही पुरानी थी इसलिए चमक इतनी नज़र नहीं आ रही है, लेकिन इसके दाग है ना बिल्कुल निकल चुके थे। तो इस तरीके से आप भी निकाल सकते हो। आपको मेरा वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने में कंजूसी मत करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और जो बैकग्राउंड नॉइज आ रही है उसको थोड़ा इग्नोर करिएगा, क्योंकि मैं बाहर बैठ के वॉइस ओवर कर रही हूँ और आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने में कंजूसी मत करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में tips एंड ट्रिक के साथ। Bye and take care.